कि यह गई मैं हूं यह फोग और स्वागत आपका एक को शांदर शी वीडियो में और गाईज कि आप लोग भी वी यार रैंक में हीरो नहीं पहुंच पार हो तब बिल्कुछ से वीडियो प्यार क्योंकि आज मैं आप लोगों बताने वाला कि ऐसी चैरेक्टर स्किल जिसकी म अब बजा है गरना भीडो तो चलिए फटाफट से माइब करता दे रहा हूं कि आप ब्यार रैंक के लिए कौन से जो पहला हमारे करेक्टर देख सकते हो बागी में बता देता हूं कि आपको अनलिमिटेड एच्पी प्रोइड करता है और वह कैसे करता है वह आप मेरे पू दूसरी पैसिव इसकी लेनी है वह लेनी है आपको कैली की अबिलिटी क्योंकि भाई यह आपको 6% से स्पीड इंक्रीज कर दे दिए और अगर आपके पास इलाइट के लिए तो भाई अगर आप भाग रहे हो मतलब 6 से 5 से रहे हो लगातार तो आपको पहला शोट होगा व वह 106% से एक्स्टर डैमेज करेगा तो यह काफी ज़्यादा अच्छी चीज है और इससे आपको फ़र डैमेज भी बढ़ जायागा अगर आप बड़ पैगर से मारते हो तो यह भी एक अच्छी एक करेक्टिस के लिए और भाई स्पीड तो चाही होती है तो कहली तो यह वह तो जाइबा दीघ्म करने बाई यह तो जैसे तक बड़ादे इसके पास अवह आता है आपको डीवी मैंच्टर चूज करना है क्योंकि यह आपकी एक्क्यूरेसी को मैंटेन करके रखता है और आपकी गोलियों को रिकोए रोग रुख जाएगा तो भाई आपकी वुड़ पैकर की सारी गोली बंदेखे बढ़ेंगी और भाई आपको पता होगा वुड़ पैकर की दो या फिर तीन गोली में बंदा वही डेर हो जाता है उठी नहीं पाता वो और आगर आप अची चला रहे हो तो भाई दो गोली में मंदा समापत है तो भाई यह काफी दद कामत है और यह मुमेंट इस पीरों बढ़ा देता है जब आप फायर करते हो तो यह एक अच्छी चीज है तो यह होगा आपका क्यारेक्टर कॉम्बिनेशन ब्यार रैंक के दो पहला है यह उन उसमें आपको के चैरेक्टर तो रखना ही रखना है और जो आप अगला रखोगे वह आपका कैली एकदम सेम रहने वाला है उसके बाद जो हमारा करेक्टर आगा वह आयागा हमारे देखो ना को दिखा देता है जो कि भाई यह एक तो सथ सो परसेंट बंदे को जल्दी मार नौक होने की बाद जो अच्छी बात अगर आप स्कार में खेल रहे हो या फिर डुव में खेल रहे हो तो और जातर बंदे का करते हैं कैंपिंग के घर पे चड़ जाते हैं यह तो बंदी गिलू भी नहीं लगाएगा उस टाइम पर बंदा क्या पता नहीं बहुत पीछ लो लगा दे और आप उसको आसानी से मार पाओ तो एक काफी ज़्यादा अच्छी बात होती है उसके बाद अगला करेक्टर वह आप डीवी करेक्टर यूज कर सकते हो अगर आपकी एक्यूरेसी थोड़ी भढ़ानी है तो वरना मैं आपको दूसरा करेक्टर भी एक आप सोच सकते हो 25 डाइमेज बहुत ज्यादा होता है मतलब अगर आपने किसी बंदे को यह दोलों का शोट मारा डेर सोगा पड़ता लेकिन इसके वाज़े साब ज्यादा बहुत बहुत जाएगा और अगर किसी अनिमी पर टार्गेट आरे जैसे कि आपके किसी दोस्त के पास मोगो करेक्टर है और आप और उस बंदे पर आ रखा है मार का रखा है मोगो का तो भाई यह उस पर 3.5% से और ज्यादा लेमेज करेगा तो 25 और 3.5 मिलाकर यह को टोटल 30 के आस पर चल जाता है 28.5 तो पहुंच जाता है तो आप इसको 30 मान सकते इतना कोई दिक्कत न पर जल्दी बियार रेंक पर अपग्रेड हो जाओगे और भाई कोई दिक्कत नहीं आएगी तो यह थी आज की वीडियो मैं में विलूँगा आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबा गाईज